लैंड माफिया है ना वक्फ, ये ना ही हमारे अल कुरान का कोई हिस्सा है और ना ही हमारे भारत के संविधान का कोई हिस्सा है। बार बार Asaduddin Owaisi बैरिस्टर होते हुए ये जो असंवैधानिक बात और बियॉन्ड the law बात करते हैं, मुझे हंसी आती है कि इन्होंने बाहर से डिग्री बनवाई है या वाकई में पढ़ करके इन्होंने डिग्री हासिल की है। 2013 में जब अमेंडमेंट आया था तब तो बड़ा शीरनी बांटा जा रहा था, तब तो बड़ा फातिया का जलेबी बांटा जा रहा था। ये congress का बी टीम जो Asaduddin Owaisi है ना, ये 2013 में कहा था। देखिए, waqf board से मुसलमानों का भी भला नहीं हुआ। अगर मुसलमानों का भला हुआ होता ना तो मुसलमान रोड चौराहे पर उतर करके waqf board और waqf board के लोगों को कोस नहीं रहा होता हाथ उठा करके। लाखों हजारों मुसलमान बेटियां और मुसलमानों ने waqf board के खिलाफ केस फाइल किया है। कहाँ है Asaduddin Owaisi साहब? waqf board ने मंदिरों के साथ साथ मासूम मुसलमानों को भी घर से बेघर किया है, छत छीना है। मुतवल्लियों ने waqf board की संपत्ति को बेच करके अपने बेटों को विदेश यात्रा के लिए भेजा था। waqf board की संपत्ति को बे, को बेच करके कब्जे में ले करके अपनी अपनी बेटियों को महल जहेज में दिया था। waqf board की संपत्ति Asaduddin Owaisi तीन हजार करोड़ का रखा हुआ है अपने पास।
जिस तरीके से अब Asaduddin Owaisi इसी बोर्ड यानी कि अधिनियम को लेकर कह रहे हैं कि modi सरकार waqf board को खत्म करना चाह रही है, इसीलिए ये अधिनियम लेकर आई।
नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद। सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि क्या Asaduddin Owaisi ने अल कुरान का कोई पारा या आयत या वर्सेस नंबर बताया या कोई अरबा या निस्फ या सलासा बताया जहाँ पर waqf board का जिक्र हो अल कुरान में, जो उनकी आवाज़ से आवाज़ सारे मुसलमान लगा मिला दें। अब आती है कि हाँ, सारे टीवी चैनलों पर कुछ मौलाना बैठते हैं जो साफ कहते हैं कि वो संवैधानिक है और देश संविधान से चलता है। तो पूरे संविधान में waqf board का जिक्र कहाँ पर है या वक्फ प्रॉपर्टी का जिक्र कहाँ पर है, वो आर्टिकल और चैप्टर नंबर बता दिया जाए। तो ये जो लैंड माफिया है ना वक्फ, ये ना ही हमारे अल कुरान का कोई हिस्सा है और ना ही हमारे भारत के संविधान का कोई हिस्सा है। ये लूटो खसोटो और बेवकूफ़ बना करके लैंड नोचो, ये सिर्फ यही एक षड्यंत्र है, एक एजेंडा है, एक साजिश है लैंड माफिया का, लैंड जिहाद का। अब बार बार Asaduddin Owaisi बैरिस्टर होते हुए ये जो असंवैधानिक बात और बियॉन्ड the law बात करते हैं, मुझे हंसी आती है कि इन्होंने बाहर से डिग्री बनवाई है या वाकई में पढ़ करके इन्होंने डिग्री हासिल की है। waqf board एक्ट का मैं किताब ली हुई हूँ जो हमारे एलएलबी के स्टूडेंट्स नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। अब इसी waqf board एक्ट में आप पेज नंबर 12 में जाइएगा, वक्फ एक्ट 1995 पेज नंबर 13 चैप्टर 12 में। चैप्टर 12 में क्या लिखा हुआ है? Power of central government to make rules, साफ लिखा हुआ है power of central government to make rules. तो ये जो बना हुआ है अपनी मनमर्जी से, जो waqf board ने खुद बनाया है अपनी मन, मनमर्जी से, इसमें भी लिखा हुआ है कि केंद्र की सरकार आज जो इंटरवीन कर रही है वो ऐसे ही उड़ करके नहीं कर रही है, वो इस एक्ट के हिसाब से भी सही कर रही है। 2013 में जब अमेंडमेंट आया था तब तो बड़ा शीरनी बांटा जा रहा था, तब तो बड़ा फातिया का जलेबी बांटा जा रहा था। अब जब आया है तो बड़ा दर्द हो रहा है, बड़ी तकलीफ हो रही है, बड़ी पीड़ा हो रही है। ये congress का बी टीम जो Asaduddin Owaisi है ना, ये 2013 में कहाँ था? नींद का गोली खा लिया था या फिर से बैरिस्टर की पढ़ाई पढ़ने के लिए विदेश चला गया था? Asaduddin Owaisi जो बार बार मुसलमान नौजवानों को ललकारता है, उस नौजवानों की भीड़ में उसकी बेटी बाहिजाब क्यों नहीं खड़ बैठती है रोड पर? शाहीन बाग, तो कभी पश्चिम बंगाल का पार्क सर्कस, तो कभी एनआरसी, तो कभी सीएए, तो कभी यूसीसी, सबका विरोधी करोगे। और जब सबका विरोधी करना है तो काहे नहीं पाकिस्तान चले जाते हो? क्योंकि तुम्हारा नुतफा भी तो पाकिस्तान का ही है, तुम तो रजाकार के फौज के आखिरी सिपा सालार ही हो। देखिए, waqf board से मुसलमानों का भी भला नहीं हुआ। अगर मुसलमानों का भला हुआ होता ना तो मुसलमान रोड चौराहे पर उतर करके waqf board और waqf board के लोगों को कोस नहीं रहा होता, हाथ उठा करके दुहाई नहीं दे रहा होता, अल्लाह की कसम नहीं खा रहा होता कि waqf board गारत में मिल जाए, waqf board पर अल्लाह का कहर नाजिल हो जाए, waqf board बर्बाद हो जाए। लाखों हजारों मुसलमान बेटियां और मुसलमानों ने waqf board के खिलाफ केस फाइल किया है और कई बेटियों ने और कई मुसलमानों ने वो केस जीता भी है और waqf board हारा भी है। मुझे लगता है कि अगर मुसलमानों का इतना ही भला आपको करना है, क्योंकि ब्रिटिश ने waqf board बनाया था मुसलमान के सोशल वेलफेयर के लिए, जब आपने हिंदुओं को लूट ही लिया था waqf board के नाम पर, जब आपने भारत की ज़मीन को लूटना खसोटना लैंड जिहाद के नाम पर स्टार्ट कर ही दिया था, जब आपने गैम्बलिंग और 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 डकैती स्टार्ट कर ही दी थी, तो भारत के 25 करोड़ मुसलमान का ही भला कर देते। आपने तो वो भी नहीं किया। अभी भी नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, वही वाला हाल चल रहा है। मुसलमान, यही सच्चर कमीशन की रिपोर्ट कहती है कि waqf board के पास इस दुनिया में सबसे ज़्यादा संपत्ति है, और यही सच्चर कमीशन की रिपोर्ट कहती है कि मुसलमान दलित से भी पीछे है शिक्षा में। तो क्या हो गया? कहाँ है Asaduddin Owaisi साहब? ये waqf board के माध्यम से जो अरबों खरबों रुपए जो waqf board के कमेटी मेंबर के पास जा रहा है, जो waqf board के आला अधिकारी के पास जा रहा है, उसका लाभ सिर्फ मुतवल्ली को क्यों हो रहा है, सिर्फ waqf board के मेंबर को क्यों हो रहा है, अब साधारण मुसलमान को क्यों नहीं हो रहा है? एक तरफ Asaduddin Owaisi के साथ साथ सारे चटिंगबाज जो टीवी चैनल पर जो नमाज रोज़ा छोड़ करके, फ़र्ज़ को छोड़ करके जो टीवी चैनल पर बैठा रहता है अपना टीआरपी कमाने के लिए, आयत पढ़ेगा, फू फू फूकेगा और पैसा ले लेगा। वो लोगों से मैं पूछना चाहती हूँ कि आपने मुसलमानों का भला अगर किया waqf board के पैसों से, उसकी रेवेन्यू से, तो फिर क्यों छाती पीटते हैं कि मुसलमान के पास खाने को नहीं है, मुसलमान के पास पहनने को नहीं है, मुसलमान के को जीने जीने को नहीं है, क्यों छाती पीट रहे हैं? जब सोशल वेलफेयर के लिए waqf board बना, अरबों खरबों की संपत्ति आपके पास है, खरबों खरबों रुपए आपके पास waqf board के माध्यम से रेवेन्यू में मिल रहा है, तो करिए ना मुसलमानों का भला।
तो मैम सवाल तो यही है ना, आज अधिनियम आ रहा है तो Asaduddin Owaisi कह रहे हैं कि waqf board को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ सवाल ये भी है कि कुछ दिन पहले खबर ये भी सामने आई थी कि waqf board ने ही छः मंदिरों के ऊपर अपना दावा ठोक दिया था, तब Asaduddin Owaisi ने कोई बयान क्यों नहीं दिया? और वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश की yogi सरकार ने जो अब कह दिया है कि वो waqf board की जो संपत्ति है उसकी जाँच कराई जाएगी।
देखिए, उत्तर प्रदेश में yogi सरकार जो भी काम करते हैं वो बिल्कुल हर हालात में संविधान के एकदम नज़रों में करते हैं, संविधान के परे जा कर के वो कभी भी नहीं करते हैं। दूसरी बात आती है कि आ, ये भारत के लोगों को ये अपेक्षा क्यों है कि Asaduddin Owaisi संविधान के लिए कोई बात करेगा या मुसलमानों के लिए, भारत में रह रहे हैं मुसलमानों के पक्ष में कोई बात करेगा? वो तो पाकिस्तान के रजाकार फौज का आखिरी सिपह सालार है, तो वो तो वही बात करेगा जिससे भारत का सुकून को का ख़त्म हो, भारत के भारत के का जो एक पीसफुल माहौल है, है और गंगा जमनी तहजीब है वो ख़त्म हो जाए, यही करेगा वो। अभी जब पहले आया था अमेंडमेंट तब congress लेकर के आई थी और उन्हों, उन्होंने waqf board को और भी पावरफुल बनाया था, पर इस बार जो आया है वो साधारण मुसलमानों के पक्ष में बिल आया है, इसलिए इनको मिर्ची लग गई है। अब देखिए, साउथ में एक मंदिर है 1500 साल पुरानी, waqf board कहता है कि वो उसकी मंदिर है, मेरा इस्लाम ही है साढ़े चौदह सौ साल पुराना, तो फिर वो waqf board waqf board का संपत्ति हुआ कैसे, उसको बाबर बनाया कैसे, उसको औरंगजेब कैसे, उस पर उस पर शाहजहां आकर के इमारत चढ़ाया कैसे, कैसे हो जाता है भाई? एक तो अभी इक्कीसवीं सदी में भी हमारे पीर बाबा लोग पैदा हो रहे हैं, मज़ारें बढ़ती चली जा रही हैं, बढ़ती चली जा रही हैं, कब्रिस्तान बढ़ते चले जा रहे हैं, तो मज़ार जो बढ़ रहा है ये किस लिए बढ़ रहा है? पीर बाबा तो पैदा नहीं हो रहे इक्कीसवीं सदी में, लेकिन ये बढ़ रहा है मजहबी स्ट्रक्चर बना करके सेंटिमेंटल इशू पैदा करना कि ये ज़मीन हमने हड़प किया है, अब इसमें हम मज़ार बना देंगे और इसको तोड़ा जाएगा तो हम छाती पीटेंगे कि देखिए जज साहेब मेरा मज़ार तोड़ रहा है। लेकिन जज साहेब को भी अब समझना पड़ेगा कि इक्कीसवीं सदी में कोई पीर बाबा नहीं पैदा होता है, जिसको पैदा होना था वो पैदा हो चुका है।
दूध का दूध पानी का पानी हो रहा है। नया अमेंडमेंट जो जेपीसी में गया है, नया अमेंडमेंट जो आया है, वो मुसलमान पसमानदा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। waqf board ने मंदिरों के साथ साथ मासूम मुसलमानों को भी घर से बेघर किया है, छत छीना है। और 2017 में जब waqf board का स्कैम बस्ट हुआ था, इनकी चोरी, इनका चोर चोर, चोरी और लुच्चागिरी जब इन, जब सामने आया था तो इनके पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी। मुतवल्ली, जिसको मैनेजर आप लोग समझती हैं, मुतवल्लियों ने waqf board की संपत्ति को बेच करके अपने बेटों को विदेश यात्रा के लिए भेजा था। waqf board की संपत्ति को बे, को बेच करके कब्जे में ले करके अपनी अपनी बेटियों को महल जहेज में दिया था। waqf board की संपत्ति Asaduddin Owaisi तीन हज़ार करोड़ का रखा हुआ है अपने पास। आठ रुपए waqf board को रेंट देता है और करोड़ों रुपए उससे कमाता है। सबसे ज़्यादा Asaduddin Owaisi और तौकीर चिल्ला रहा है। क्यों चिल्ला रहा है? तौकीर ने तो अपने भांजे भतीजे के नाम से उत्तर प्रदेश में पूरा पूरा मार्केट बना करके रखा था। तो क्या बाबर के ज़मीन पर बना के रखा था ना औरंगज़ेब की ज़मीन पर बना करके रखा था? ये तो भारत की ज़मीन है भैया, राजपूतों की ज़मीन है, ये तो हिंदुओं की ज़मीन है। तो ये तुमको बाबर चिट्ठी में लिख करके देकर गया था, और अगर चिट्ठी में लिख के देकर गया था तो वो चिट्ठी मीडिया को दिखा दो, इतना तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो, दोनों को ही मैं बोल रही हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि चोर की दाढ़ी में तिनका पकड़ा गया है, इसलिए चोर चिल्ला रहा है।
मैम, इसी के साथ सीएम yogi आदित्यनाथ की सरकार ने फिर एक बार नेम प्लेट को लेकर आदेश दे दिया है, जिस पर फिर एक बार हल्ला हंगामा होने लगा है। पर एक तरफ congress जो कुछ दिन पहले हल्ला हंगामा कर रही थी, अब उन्हीं के जो नेता हैं विक्रमादित्य सिंह, वही इस मॉडल को लेकर हिमाचल प्रदेश में भी बातें सामने आ रही हैं। तो आप yogi आदित्यनाथ के इस नेम प्लेट वाले ऑर्डर पर क्या कहेंगे?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो कोई विरोध कर रहा है, हाइजीन मेंटेन करने का विरोध, हाथ साफ रखने का विरोध, ग्लव्स पहनने का विरोध, तो मुझे ऐसा लगता है कि उसका इन्वेस्टिगेशन पहले होना चाहिए। अगर मुसलमान इस बात का, जैसे नेम प्लेट पर पहले भी मुसलमानों ने बहुत विरोध किया, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सारे चिटिंगबाज और जाली मुसलमान हैं, क्योंकि इस्लाम में ये साफ लफ्ज़ों में लिखा हुआ है कि पाकी और सफाई आधा ईमान होती है। तो अगर yogi महाराज जी कह रहे हैं कि अपने ठेले में या अपने रेस्टोरेंट में या अपने दुकान में सीसीटीवी कैमरा लगा लो, तो ये तो तुम्हारी भी सिक्योरिटी है कि भैया कोई तुमको नहीं आएगा मारने पीटने के लिए, कोई तुम्हारे साथ बुरा करने नहीं आएगा, सीसीटीवी कैमरा रहेगा तो तुम झूठा इल्ज़ाम भी नहीं लगा पाओगे किसी के ऊपर। तो ये ज़्यादा उनको ख़तरा महसूस हो रहा है। अब बात आती है कि भाई जिनको तुम्हारा थूक वाला आ, कुछ खाना है उनको खिलाओ, जिनको तुम्हारे मूत जिहाद से मतलब है और मूत पीना है उनको पिलाओ। लेकिन भारत के सनातनियों ने यह तय किया है कि उनको थूक वाला गुलाब जामुन नहीं खाना है, उनको थूक वाली रोटी नहीं खानी है, उनको थूक वाला बिरयानी नहीं खाना है, उनको मूत वाला जूस नहीं पीना है। जब इन्होंने तय कर लिया है, इन्होंने बोल दिया है, तो तुम अपने मुसलमानों को पिलाओ मूत वाला जूस जो पीना चाहते हैं। क्योंकि हम, मेरा इस्लाम जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लाम है, जो अल्लाह तबारक ताला का इस्लाम है, जो अल कुरान का इस्लाम है, वो तो बहुत पाक है, वो तो बहुत साफ है। तो ये कौन से मुसलमान हैं जो अपना मूत बोतल में रख करके सनातनियों का नाम देख करके उसको दो एम एल भर करके देते हैं? इसका मतलब है कि ये कोई ऐसी जिहादी और टेररिस्ट संगठन है जो पैसे ले करके ये सारे काम कर रही है और हिंदुओं के धर्म को और हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने का काम कर रही है।
मैम, बात नेम प्लेट की हो या फिर waqf board की हो, हमेशा सवाल यही उठ रहा है कि कहीं ना कहीं एक कम्युनिटी को दबाने का काम yogi modi की सरकार कर रही है और ये आरोप कई बार भी लगे।
नहीं, कम्युनिटी गलत नहीं करेगी तो कोई कोई आरोप भी नहीं लगेगा। अब नासिर खान रेप किया है तो उसको बलात्कारी ही बोला जाएगा ना। अब मोहम्मद ओवैस रेप किया है तो उसको बलात्कारी ही बोला जाएगा ना। मोहम्मद खैबर रेप किया है तो उसको बलात्कारी ही बोला जाएगा ना। अब जो मूत मूत डाल करके जो जूस में दे रहा था वो तो मुसलमान ही निकल गया ना। नहीं निकलता, नहीं निकलता तो जो निकलता हम उसके बारे में बात करते। अब देखिए वहाँ पर प्रसादम के साथ तिरुपति मंदिर में जो हुआ तो हम जगनमोहन रेड्डी से ही सवाल पूछ रहे हैं ना, हम तो किसी मुसलमान से सवाल नहीं पूछ रहे हैं, हम तो जगनमोहन रेड्डी से ही सवाल पूछ रहे हैं। अब बदलापुर में एक हिंदू ने दो दो छोटी बच्चियों का रेप किया था तो हम तो उसी को कोस रहे हैं ना, हम तो किसी मुसलमान को ज़बरदस्ती नहीं कोस रहे हैं। तो अगर मुसलमान अपने आप को क्राइम से, जिहादी एक्टिविटीज़ से, बदतमीज़ी से अगर बाहर रखता है तो बहुत अच्छी बात है। कौन जाएगा उनसे लड़ने के लिए अगर वो बहुत पाक साफ रहते हैं, बहुत अच्छे से रहते हैं, तो ये तो अच्छी बात रहेगी। लेकिन अगर वो क्राइम में मलूस है, वो क्राइम में इन्वॉल्वमेंट है उनका, तो जाहिर सी बात है कि उनका नाम तो आएगा ही।